किशनलाल डालुजी प्रजापत विजया परिवार द्वारा वरसाई में इस्तित मोजावतों का गुड़ा आयोजी सम्मान समारो बड़े धूम दाम से संपन्न हुआ समाज की कई बंदोहों ने इस कारिक्रम में हिस्ता लिए और सबी का स्वागत किशनला डालुजी प्रजापत द्वारा शाफा बांध करवत सिक्का दे कर किया गया इस कारिक्रम को लेका विजया परिवार ने क्या कुछ कहा पेश है हमारी एक खास रिपोर्ट इनका ग्रिया प्रवेश था, कितनी खुशी हो रही है और प्रजापती समाज एक गुलावे पे इतना इकठा हुआ, क्या कहना चाहेंगे इसके हैं। इनका ग्रिया प्रवेश था, कितनी खुशी हो रही है। एक दूस्ते का परिचे होता है और एक दूस्ते की भावना आदान परतान होता है। इस कारिक्रम को रगने का यही थात्वर रहता है, ताकि हमारा समाज एकत्वित हो और समाज में सिक्सा और हर प्रकार की वेवोशाली बने इसके लिए हमायों। किसन जी ने आज जो यह गरे परिवस का कारिक्रम था। उसमें हम यहां पर समाज का इनों ने सतकार समारों भी रखा। और उसमें जितने में मुंबे समाज के और बाहर से रास्तान से सबका समान के लिए मैं आज़ी का पर प्रकार कुटा हूँ। जिसको बोलते हैं कि एक गुलावे पेतने लोगी कठा होगे, क्या इसे कास पास है। यह सर खास पास है, मैंने फड़े मेरे रिडियूटी में है और इन्वेट किया और समानित किया और अपने जवार के इसाथ से पूरी समाज हमारे यहाई है। तो समाज को जागरूप मानते है या अपने आपको जागरूप मानते हैं। और समाज ही सब है समाज को अकर जोड़ना बड़ा कठिन काम होता है इतने लोगों को इकठा करना एक प्लेटफॉर्म पे लाना बड़ा कठिन काम होता है और कैसे कर लेते हो आप आसानी से इतने लोगों सर यह समाज का कठिन काम है मेरी तरफ से सुबकाम नहीं देना चाहूंगो कि अच्छे बाइचारा बड़े और हमारे ऐसा प्रोग्राम होते रहे ऐसे काम और चलते रहे सबसे पहले तो मेवार परजापा समाज मुंबाई के नविक मंदर की तरफ से में को भेर सारी सुबकाम नहीं देता हूँ जिस तरह से इन्मों आज का जो प्रोग्राम गरपरवस का किया है में बीस साल के अंदर मैंने इतने गरफ प्रवस देखे होंगे लेकिन जिस तरह समाज को सम्माने करना समाच के गर्माने अधितियों का समान करना मैं उनको 12 दिर से दिन्यवाद करता हूँ और भगवान से प्रातना करता हूँ मासर्यादियों से प्रातना करता हूँ कि इनको होब तन धन मन्द से इनका पडिवार हमेसा सुखी रहे